गुड मॉर्निंग, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल GS Study 94 में। और दोस्तों मैं यश। तो दोस्तों आज का एडिटोरियल बहुत ही बेहतरीन होने वाला है, क्योंकि आज हम चर्चा करने वाले हैं चीन की दादागिरी को लेकर। जिस प्रकार से बार-बार हमारे भारतीय क्षेत्रों को अपना क्षेत्र बता रहा है और एक तरह की उकसावे की राजनीति कर रहा है। मैं आपसे एक स्पष्ट प्रमाण देकर बात कर रहा हूँ। बता दूं, इस बार का जो भारत जैसे देश का यदि किसी अपने पड़ोसी देश के साथ युद्ध होगा तो पाकिस्तान नहीं होगा, वो अफगानिस्तान नहीं होगा, श्रीलंका नहीं होगा, क्योंकि इन, इन देशों के संबंध तो फिर भी बहुत मैत्रीपूर्ण है। जो सबसे भयानक होने वाला है वो चीन के साथ होगा, क्योंकि चीन बार-बार जिस प्रकार से उकसावे की राजनीति कर रहा है वो कहीं ना कहीं ये प्रमाणित करने का काम कर रहा है कि हमें और सतर्क होने की आवश्यकता है और जो भी सीमावर्ती हमारे क्षेत्र हैं उन पे नई-नई चौकियों का निर्माण करने की आवश्यकता है। जानते हैं, बात इसलिए फिर छिड़ी है, <clears throat> 9 मार्च के दिन जो सेला सुरंग का निर्माण किया गया है, हमारे भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी इसका इनॉग्रेशन करने गए थे। उसके बाद चाइना जैसे देश की जानते हैं क्या प्रतिक्रिया आती है, अरे आखिर तुम कैसे चले गए वहां। ये जो अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश को जानते हो वो क्या कहता है, जांग नाना बोलता है, कहता है ये हमारा है, ये दक्षिणी तिब्बत का अंश है और इसे हम जांग नाना कहते हैं और तिब्बत को हम सीजांग सीजांग बोलते हैं। सोचिए, और बार बार जिस प्रकार से जब वो अपना नक्शा जब सर्कुलेट करता है तो कुछ, कुछ नहीं, कई सारे जो भारतीय सीमावर्ती राज्य हैं उनको अपने नक्शे में दिखा देता है। और ये एक बार नहीं हुआ है, कई बार इसने किया है। और इस प्रकार की फितरत यही बताती है कि चाइना जैसा देश भारत को एक प्रकार से उकसा रहा है, उसकी मानसिकता कितनी गंदी होती चली जा रही है। और उससे पहले भी आपने देखा होगा जब हमारे देश के गृह मंत्री अमित शाह जब एक गांव का इनॉग्रेशन करने गए थे, किस प्रकार से जितने भी सीमावर्ती जो लास्ट विलेज हैं उनको सबसे पहली प्राथमिकता दें, क्योंकि कल को यदि घुसपैठ होगी तो सबसे पहले कोई अगर इन्फॉर्म करेगा तो वही बताएंगे। इसीलिए सारे संसाधनों से परिपूर्ण करो उनको, अच्छी सड़कें दो, बिजली दो, मतलब पूरा हाईटेक बना दो। तो उन्होंने जो प्रथम गांव था किबिथू में वाइब्रेंट विलेज उसको बोला। उसके बाद भी चीन ने कहा कि ये बार-बार जो है भारत जैसा देश हमारे क्षेत्रों में जाकर जिस प्रकार से निर्माण कर रहा है, अपने सैन्य संगठन को मजबूत बना रहा है, इस वजह से बहुत जल्द कन्फ्रंटेशन हो सकता है, डिस्प्यूट हो सकता है। और यहीं तक नहीं रुकता है, आपने देखा होगा कि doklam विवाद कितना बड़ा हो गया था और इसमें हमारे देश के यशस्वी की जो डिप्लोमेसी है, जो नीति है, उनकी वजह से चाइना जैसे देश को पीछे हटना पड़ा। ये जो दोस्तों doklam क्षेत्र है ना, आप देख सकते हैं कि ये त्रिकोणीय रचना में है।
ठीक। और doklam पे यदि वास्तव में देखा जाए तो भूटान का क्षेत्र है और रख रखाव की जो जिम्मेदारी है, क्योंकि ये सामरिक रूप से बहुत महत्व की बात है भारत जैसे देश के लिए। यदि doklam जैसे क्षेत्रों में आकर चाइना अपनी टुकड़ी बनाएगा, सैन्य प्रशिक्षण करवाएगा, तो उसके बाद भारत जैसे देश के लिए जो यहाँ की नेशनल सिक्योरिटी है उसके लिए एक थ्रेट होगा, एक गंभीर मुद्दा बन जाएगा। पर आपसी सूझबूझ और विदेश नीति का सहारा लेकर भारत जैसे देश ने चाइना की सेना को बैकफुट पे कर दिया। हमारी यहाँ एक बहुत बड़ी विजय हुई। बिना युद्ध किए हम चाइना जैसे देश को वैश्विक दबाव बनाकर पीछे कर दिए, तो यहाँ हमारी जीत होती है। उसके बाद आपने देखा होगा अभी जल्दी गलवान का मुद्दा आपने देखा होगा, जो पूर्वी लद्दाख का जो क्षेत्र है गलवान घाटी, जहां पर कह सकते हैं line of line line of actual control है, ठीक है। अब ये क्या कर रहा है, कह रहा है कि भैया ये गलवान अलवान तो हमारा है। अब सोचिए, ये जब 1962 में भारत और चीन के बीच युद्ध हुआ था, उस समय हमारे प्रधानमंत्री थे नेहरू जी। यदि वो उस समय चाहते हैं तो इस मुद्दे को वैश्विक स्तर पर उठाते हैं, उसके बाद चाइना की दखलंदाजी पूरी दुनिया को बताते हैं, तो ये स्थिति नहीं होती। आज उसी कारण जो है पूरा क्षेत्र मिल गया है। यहाँ आपका पाकिस्तान है, ये इसने ये लद्दाख का बहुत सारा इलाका ले लिया है। उसके बाद ये चाइना है, अब उसने क्या किया है, इसके लिए रास्ता मिल गया, ठीक है। अब वहाँ ग्वादर में वो बंदरगाह बनवा रहा है, आपको पता ही होगा। बहुत ज़्यादा पैसा इस पोर्ट के निर्माण के लिए चाइना ने दिया है। हालांकि जो बलूचिस्तानी है बार बार वहाँ पे मूवमेंट कर रहे हैं, कैंपेन कर रहे हैं कि नहीं ये गलत है, ये हमारा क्षेत्र है, तुम यहाँ से चले जाओ। कई चीनियों को मार भी दिए हैं सब। और वो क्या कर रहा है, CPEC China Pakistan economic corridor बनवा रहा है। मतलब जो पीओके है, ठीक है, पाक ऑक्यूपाइड जो कश्मीर है, जो पूरी तरह से संवेदनशील मसला है, जिसमें किसी प्रकार का चाहे भारत हो चाहे पाकिस्तान निर्माण संबंधी कार्य नहीं कर सकता, उसके बाद भी दादागिरी इसकी देखिए चीन की जबरदस्ती आके यहाँ पे निर्माण संबंधी कार्य कर रहा है। तो ये क्या दुनिया नहीं देख रही? मैं आज एक चीज आपको बता दूं, इसको आप व्यक्तिगत रूप से महसूस करिएगा। यदि आपका किसी भी व्यक्ति, किसी भी इंसान से आपका डिस्प्यूट है, विवाद है, तो यदि आप सक्षम हैं तभी आप उससे करिए, अन्यथा जो वैश्विक स्तर पर बड़ी बड़ी संस्थाएं बनी हुई हैं ना कि युद्ध रोक दिया जाएगा, ये होगा, अगर ऐसा होता तो आप देख रहे हैं कितने महीना हो गया इसराइल और फिलिस्तीन को युद्ध करते हुए। बहुत सारी एजेंसियां आई, बहुत सारी बड़ी बड़ी वैश्विक संस्थाएं आई रोकने के लिए, कोई रुक रहा है? जो मजबूत हो वो करेगा। और जो खाड़ी के देश हैं, मुस्लिम कंट्री हैं, वो इसराइल जैसा देश है कि यहूदी देश छोटा सा गल्फ के बीच में सबसे लड़ रहा है, किसी से डर नहीं रहा है, और तमाम तरह के जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन वो दबाव बना रहे हैं, नहीं अब रुक जाओ, नहीं तो ये कर देंगे वो कर देंगे, वो फिर भी नहीं मान रहा है। उसके पास इतने हथियार हैं, संसाधन हैं, वहाँ के इजराइल के जो नागरिक हैं उनके अंदर पेट्रियटिज्म है, वो आखिरी दम तक लड़ेंगे, जब तक हमास को खत्म नहीं कर देंगे तब तक किसी भी अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं का दबाव उनके ऊपर काम करने वाला नहीं। यदि यही होता तो आप ही बताइए ना, रसिया यूक्रेन का ढाई साल हो गया युद्ध करते करते, क्या परिणाम निकला? नाटो के माध्यम से डराया गया, चाहे यूरोप के बड़े बड़े देश हों, चाहे उत्तरी अमेरिका के बहुत सारे देश हों, बैकफुट पे पीछे के डोर से सब लोग सपोर्ट कर रहे हैं। कुछ लोग अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दबाव बना रहे हैं कि भैया रूस नहीं मान रहा है, इनके साथ किसी प्रकार का जो है इकोनॉमिक संबंध मत रखिए। फिर भी कुछ हो रहा है, सब वैसे ही चल रहा है। तो यही स्थिति है। अब हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी समझ चुके हैं, अब जैसे को तैसा ही होगा। यदि इनकी इतनी दादागिरी बढ़ गई कि उन्नीस सौ बासठ में एक बार ये थोड़ा सा प्रदर्शन दिखा दिए, तब दिखाएं जब हमारे पास कुछ भी नहीं था, पूरी तरह से अंग्रेज जो है सोने की चिड़िया को लूट ले गए थे। हमारे देश में सोचिए सुई बनाने का कारखाना नहीं था, हथियार बनाने की तो बात आप छोड़ दीजिए। हमारे देश का जो जवान था, जो सिपाही था, आर्मी था, डंडों से बेचारे लड़े हैं। और जो इनके पास बंदूकें थी उस समय ना, बस हाथ में ही नली फट जाता था। उस दौर से मेरा देश गुजरा था। तब ये 1962 में, क्योंकि देखिए देखिए क्या होता है ना, यदि आप युद्ध के लिए तैयार नहीं है तो उससे संबंधित आपके पास संसाधन नहीं होंगे, पर यदि सामने वाला आपके ऊपर अटैक कर रहा तो उसके पास पूरे संसाधन होंगे। इसी वजह से चाइना जैसा देश अपने आप को सोचता है कि जैसे उन्नीस सौ पैंसठ में भारत जैसे देश को हमने डिस्टर्ब किया, उसकी ज़मीनें हड़प ली, फिर ऐसा ही करेंगे। पर अब भूल जाइए, अब का जो भारत है वो नए नई सोच वाला भारत है। ठीक, यदि परिणाम आपको देखना हो तो जाके आप पाकिस्तान से पूछ लीजिएगा, घुस के मारे इस बार तो वो स्थिति कहीं चाइना में ना हो जाए। ठीक, ये सारी चीज़ें आप देख रहे हैं। अब सोचिए, चीन पूरी तरह से कब्जा करके बैठा है तिब्बत को, इसको औपनिवेशिक बना चुका है। हम्म, उसके बाद जानते हैं, बहुत पहले ही जब अक्साई चीन में ये 1200 किलोमीटर का रोड बनवाया तो उस समय नेहरू जी थे। नेहरू जी बाकायदे लेटर लिखवाएं कि इस हस्तक्षेप को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। पर उसके बाद कुछ लोग कहने लगे, अरे भैया नेहरू जी यदि इस प्रकार का कार्य करेंगे तो जो हमारे संबंध चीन से खराब हो जाएंगे, हिंदी चीनी भाई भाई वाला सिस्टम ही खराब हो जाएगा। उसके बाद इन्होंने कहा कि चलिए मैं सामने जाकर कभी ये बात उनके सामने समक्ष रखूंगा, पर वो दिन कभी आया नहीं। उसके बाद अक्साई चीन, अक्साई चीन जो है ना दोस्तों, ये तिब्बत का दक्षिणी क्षेत्र है, ये पूरी तरह से निर्जन है, शुष्क है। यहाँ पे एक तरह से कह सकते हैं ना, पूरा नमक का पहाड़ है, ऐसे समझिए। और जो अक्साई चीन है वो कितना बड़ा भाग है आप सोच सकते हैं, भूटान जितना बड़ा है। हालांकि सामरिक दृष्टि से भारत जैसे देश के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है, राष्ट्रीय सुरक्षा के दृष्टिकोण से भारत जैसे देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। पर अक्साई चीन में जिस प्रकार से चौकियों का निर्माण किया जा रहा है, एक तरह से भारतीय जो सीमावर्ती जगह है उन पर निगरानी करने का प्रयास किया जा रहा है। सोचिए, जम्मू कश्मीर और अरुणाचल प्रदेश की यदि कोई खिलाड़ी है तो ये क्या करता है कि भैया भारत का यदि आपके पास पासपोर्ट है तो वो नहीं माना जाएगा, नत्थी पासपोर्ट आप लोग लेकर आओ। इसीलिए कई सारे गेम हुए हैं चाइना में, अभी जल्दी भी हुआ है, इन लोगों को बाहर कर दिया गया है। तो मुझे लगता है कि अब वो चीज़ें जा चुकी हैं। यही नहीं, तिब्बत में जितनी भी नदियां हैं, ठीक है, हमारा तो बहुत पहले का संबंध है तिब्बत जैसे देश से, हम इसे देश ही मानते हैं। हम बस ये मानते हैं कि जिस प्रकार से पीओके हमारा क्षेत्र है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड किया है, उसी प्रकार से चीन ने किया है। सोचिए, हमने लाखों शरणार्थियों को जो तिब्बत में जब ये लोग कत्लेआम मचाने लगे तो शरण लेने के लिए भारत में आए। यहाँ तक कि दलाई लामा के बारे में आप जानते हैं, तिब्बत के सबसे बड़े धार्मिक गुरु हैं, उनको भी मारा पीटा गया, सब कुछ किया गया। उनको ये भी बात अखरती है कि दलाई लामा जैसे संत को हम अपने यहाँ पनाह क्यों दिए हैं, हमको हैंड ओवर क्यों नहीं कर देते। ये इनकी नीति है। बता दें, तिब्बत में ना कत्लेआम मचा दिया गया था, जो भी protest करता था चीन की दखलंदाजी के सामने सबको सर कलम कर दिया गया। फिर भी वैश्विक स्तर पर आज क्या परिणाम निकल गया। अब मुझे लगता है कि भारत जैसे देश को वैश्विक स्तर पर जाकर जो चीन ने नरसंहार किया है तिब्बत के अंदर, पूरी दुनिया के सामने रखना चाहिए। आज ये एक तरह से जानते हैं जल बम बनवा रहा है किस प्रकार से। अभी बीच में देखे होंगे जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड और अरुणाचल प्रदेश का कुछ क्षेत्र पूरी तरह से डूब गया था। क्यों? जितनी भी नदियां थीं, क्योंकि तिब्बत ऊंचाई पे है तो ऊंचाई पे है तो इसलिए जब नीचे आएगा तो भारत ही पड़ेगा। तो ज़्यादातर जो नदियां हैं तिब्बत से भारत की तरफ आती हैं, उसने सैकड़ों बांध बंधवा दिए हैं और कभी कभार अचानक छोड़ देता है तो कई सारे राज्य भारत के डूब जाते हैं, बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। तो इसीलिए किसी दूसरे देश के साथ कन्फ्रंटेशन हो या ना हो, डिस्प्यूट हो या ना हो, इस बार का यदि युद्ध हुआ तो चाइना जैसे देश के साथ होगा। एक बार यदि इसको कंट्रोल नियंत्रण कर लिया गया तो जो ये दक्षिणी एशिया में बार बार घुसपैठ कर रहा है, कभी नेपाल को लेकर अपना क्षेत्र बताने लगता है, कभी भूटान को लेकर बताने लगता है, ठीक है, तब जाकर इसकी हेकड़ी निकलेगी। अन्यथा दोस्तों यदि यही स्थिति रही तो वो दिन दूर नहीं, क्योंकि जिस प्रकार से हमारे देश के जिस प्रकार से जासूस बता रहे हैं कि आए दिन एक नई नई योजनाएं बना रहा है, सड़क बनवा रहा है, ठीक, सुरंग बनवा रहा है चाइना जैसा देश हमारे जो सीमावर्ती राज्य हैं उनके बगल में, तो क्या कारण है आखिर? इसकी जो सोच है पूरी तरह से यही है। पर इनको पता होना चाहिए भारत जैसा देश उन्नीस सौ पैंसठ का नहीं रह गया है, ये इक्कीसवीं सदी का है। इनके सोचने से पहले इनको वो हसरत दिखाना पड़ेगा कि आप सोच नहीं सकते। तो यही सारी चीज़ें हैं। तो मुझे लगता है कि जिस प्रकार से निर्माण संबंधी कार्य चल रहा है पूर्वोत्तर राज्यों में, उसमें और युद्ध स्तर पर निर्माण होना चाहिए, तब जाकर कुछ होगा। ठीक है दोस्तों, तो आज का एडिटोरियल पूरी तरह से इसी पे था कि भारत जैसे देश को पूरी तरह से सतर्क होने की आवश्यकता है, अपनी सैन्य जो है ज़रूरत है उसको बढ़ाना पड़ेगा। तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार।